Hey students, welcome back, welcome again. So आज बच्चों हम लोग बात करने जा रहे हैं ग्लैंड्स और हार्मोन्स पे। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ग्लैंड्स और हार्मोन्स के कई सारे सवाल, मतलब आप ऐसा समझ लीजिए दुनिया का कोई एग्जाम नहीं है जिनमें इसको पूछा ना गया हो। मतलब वेरी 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 इंपॉर्टेंट। बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सी ग्लैंड से कौन सा हार्मोन आने वाला है। तो आज उसी पर डिस्कशन करेंगे, adrenal gland, gonads, thyroid gland और पीनियल ग्लैंड पे। इसके अलावा जो एक और इंपॉर्टेंट ग्लैंड है दैट इज पैंक्रियास, इसकी हम लोग वीडियो लास्ट बना चुके हैं। एक बार आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे उसको जरूर देखिए। अब देखिए एड्रिनल ग्लैंड हमारी दो पार्ट में है, एक पार्ट को कहते हैं मेड्यूला, दूसरा हमारा रहता है कॉर्टेक्स। तो मेड्यूला से आपको दो ही हार्मोन मिलने वाले हैं, नाम क्या है? एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन। तो हमारे पास क्या है? एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन। इनका दूसरा नाम ज्यादा प्रोमिनेंट है, that is adrenaline and noradrenaline. अब इन दोनों को अगर आपको याद रखना है तो फिर सीधा सीधा याद रखिए मेन। मेन से आपको हमेशा याद रहेगा। देखिए एम से मेड्यूला, ई से एपिनेफ्रिन और एन से नॉर एपिनेफ्रिन। तो मेड्यूला में दो हार्मोन हमने कवर कर लिए। फिर आते हैं कॉर्टेक्स की बात करें, कॉर्टेक्स में तीन हार्मोन्स का है या ग्रुप ऑफ हार्मोन्स भी कह सकते हैं, मिनरल कॉर्टिकॉइड्स, सेक्स स्टेरॉइड्स और ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स। अब इनको कैसे याद रखें, तो बड़ी सिंपल सी ट्रिक है, miners seal with glue. Miners क्या करते हैं, ग्लू से सीलिंग कर देते हैं। इन जनरल हम लोग ग्लू का ही यूज करते हैं अगर हमें कुछ सील करना होता है। देखिए माइनर से आपको कहीं ना कहीं आइडिया लग रहा होगा, अगर आर तक आप पकड़ रहे हैं कि मिनरल कॉर्टिकॉइड की बात हो रही है। सील जो है हमारा एस ई से आपको सेक्स स्टेरॉइड का आइडिया लग जाएगा और ग्लू के ग्लू से ही आपको ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स पता चल जाएंगे। तो इस तरीके से आप एड्रिनल ग्लैंड में कभी भी कंफ्यूज नहीं होने वाले हैं कि मेडुला से क्या मिलने वाला है और कॉर्टेक्स से क्या मिलने वाला है। बात करते हैं देखिए गोनैड्स की। गोनैड्स में देखिए मेल और फीमेल थोड़े से चेंजेस हैं। मेल में हमारे पास कौन कौन से हार्मोन है, टेस्टोस्टेरोन, इनहिबिन और मुलर इनहिबिटिंग फैक्टर। इसको याद रखना है, कोई कलाकारी नहीं है। देखिए टेस्टिंग म्यूल, हमारी ट्रिक क्या है, टेस्टिंग म्यूल। टेस्ट से हमें क्या पता चला, टेस्टोस्टेरोन। इंग के आई एन से आपको पता चल जाएगा इनहिबिन और म्यूल से आपको पता चल जाएगा Muller inhibiting factor. Very simple. Female की बात करी जाए तो यहाँ पर है ईस्ट्रोजन, रिलैक्सिन, इनहिबिन, प्रोजेस्ट्रॉन, चार हैं, कोई कंफ्यूजन नहीं होने वाला है। सिंपल सी ट्रिक है, ईस्ट रिले इन प्रोग्रेस। अब देखिए ईस्ट से आपको ईस्ट्रोजन पता चल गया, रिले के रिले से आपको रिलैक्सिन पता चला, इन से अगेन इनहिबिन पता चला और प्रोग्रेस से आपको क्या पता चला, प्रोजेस्ट्रॉन। नेक्स्ट हमारे पास जो ग्लैंड है दैट इज थायराइड ग्लैंड. इसमें हमारे पास कैल्सिटोनिन और थायरॉक्सिन है। इसके लिए भी कुछ आपको याद नहीं करना है। कॉल थॉमस, कॉल से आपको क्या पता चला, कैल्सिटोनिन, और थॉमस के टी एच से आपको आइडिया लग जाएगा थायरॉक्सिन का।
लास्ट हमारे पास है पीनियल ग्लैंड, इससे एक ही हार्मोन रिलीज होता है, that is melatonin. I don't think आपको इसके लिए कोई ट्रिक की जरूरत पड़ेगी। So I hope you love this. If you love this video give it a thumbs up, इसको शेयर करें अपने दोस्त यार रिश्तेदार सबके साथ, और ऐसी क्रेजी वीडियोस के लिए हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर ज़रूर विजिट करें। Thank you for watching.